हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel AKC TECHNICAL CLASSES में। फ्रेंड्स, आज का वीडियो Applied Mathematics-3 का है। इसका कुछ हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि Matrix क्या होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं, और आपको ये भी बताया था कि आपके थियोरेटिकल क्वेश्चन इस चैप्टर से आते हैं 2 या 4 नंबर में। तो हमने कुछ टाइप्स के जो Matrix होते हैं उसका वर्णन पिछले वीडियो में कर लिया था, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देख लीजिएगा। Diploma Third Semester Math नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। तो आगे के भी आज हम बात करेंगे जो बचे हुए Matrix हैं उनकी, लेकिन उससे पहले आपको हम ये बताना चाहेंगे कि कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो इसको पढ़ते नहीं हैं, लेकिन आपको बता दें आपके लिए यह पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि हम आज आपको दिखाने वाले हैं कि बहुत से ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं। आप लोगों के लिए आपके सामने है, क्या है देख लीजिए। लिखा गया है क्वेश्चन, ये आपके फर्स्ट चैप्टर 1.1 का क्वेश्चन है ये सब, और इसका 36 नंबर का क्वेश्चन है। कहा है सममित आव्यूह क्या होता है, विषम सममित आव्यूह क्या होता है, हर्मिटियन आव्यूह क्या होता है, विषम हर्मिटियन आव्यूह क्या होता है। तो ये सब आपके देखिए एग्जाम में ही आए हुए हैं, आपके सामने देखिए सब क्वेश्चन आपके सब एग्जाम में आए हुए हैं। तो आप लोगों से हमारी यही रिक्वेस्ट होगी, जो हमने प-, पिछले वीडियो में बताया था उसको आप लोग पूरा ज़रूर पढ़िएगा, और जो आज बताने वाले हैं उसको भी बहुत ही विधिवत तरीके से एग्जाम्पल सहित ज़रूर पढ़िएगा। और इसमें ये भी दिया गया है आव्यूह तथा सारणिक में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो ये सब हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। और ये जो है आव्यूह तथा सारणिक में अंतर, ये भी आज आपका इसी वीडियो में बताया जाएगा। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ लास्ट तक। वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा, ताकि जो भी वीडियो प्रोवाइड कराएं सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो देखिए अगला हमारा है 14 तक हमने बता दिया, 15 के बारे में बात करेंगे जो कि है स्क्यू सिमेट्रिक Matrix, जिसे बोल सकते हैं विषम सममित आव्यूह। हमने सममित आव्यूह बताया था जिसमें ए इक्वल टू ए के पावर डैश होता था, ठीक ना, परिवर्त आव्यूह के बराबर। लेकिन विषम सममित आव्यूह में आपको ये ध्यान देना है ए इक्वल टू होता है माइनस ए के पावर डैश, बस सेम टू सेम इतना ही अंतर है इसमें, माइनस ए के पावर डैश हो जाता है। और हमने आपको बताया था ए के पावर डैश क्या होता है, तो आप लोग पिछला वीडियो जरूर देखिएगा। और आपको ये भी बता दें कि इस Matrix में जो है, जो आपके मुख्य विकर्ण होते हैं, आपको हमने पिछले वीडियो में बताया था मुख्य विकर्ण क्या होते हैं, जो इस तिरकट मतलब तिरछी लाइन में जाते हैं वो विषम सममित में जीरो भी हो सकते हैं। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, कंफ्यूज मत रहिएगा। तो इसका एग्जाम्पल आप लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, जैसे हो गया 0 3 माइनस 3 0, ये जो है आपके विषम सममित आव्यूह कहलाते हैं। तो आएगा तो आप लोग लिख दीजिएगा एग्जाम्पल सहित। तो इसका एक बार थियरी पढ़ देते हैं, लिख सकते हैं आप लोग, यदि किसी वर्ग आव्यूह के लिए a equal to minus A के पावर डैश हो तो उससे हम लोग विषम सममित आव्यूह कहेंगे। तो आपका यह हो चुका। बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टाइप्स की तरफ। तो नेक्स्ट आप जो टाइप्स है आपका वो है ऑर्थोगोनल Matrix, जिसे आप लोग बोल सकते हैं लांबिक आव्यूह। तो देखिए गाइस, हमने आपको बताया था ये सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए आप लोग विधिवत तरीके से पढ़िएगा। अब हम आगे बात करते हैं लांबिक आव्यूह क्या होता है। तो लांबिक आव्यूह को समझने के लिए आपको सबसे पहले ए डैश समझना पड़ेगा। तो ए डैश क्या होता है, आइए उसको समझ लेते हैं एक बार फिर से। तो ए डैश जो होता है आपका वह क्या होता है, परिवर्त आव्यूह होता है। परिवर्त आव्यूह बोलें तो इसमें रो को हम लोग कॉलम में करते हैं और कॉलम को हम लोग रो में कर देते हैं। आपको हमने पिछली वीडियो में बहुत विधिवत तरीके से बताया, आप लोग वहां जाकर एक बार विजिट जरूर कीजिएगा। तो लांबिक आव्यूह की बात करें तो लांबिक आव्यूह को समझने के लिए आपको सबसे पहले वर्ग आव्यूह समझना पड़ेगा। तो वर्ग आव्यूह भी हमने आपको बताया है। तो सबसे पहले ऐसा वर्ग आव्यूह, मतलब ये वर्ग आव्यूह रहना चाहिए, ऐसा वर्ग आव्यूह जिसमें जैसे मान लीजिए ए कोई वर्ग आव्यूह है, ए कोई वर्ग आव्यूह है और उसे A into A dash is equal to करने पर ए डैश इंटू ए आए बराबर क्या आ जाए, आई के आ जाए, ठीक ना। तो आपका मान लीजिए ए बराबर कुछ दिया है, कुछ भी मान लीजिए आपका ए बराबर दिया है आपका, मान लीजिए वन जीरो और जीरो वन दिया रहे, ठीक ना, ऐसा दिया रहे, ओके। और इसका जो ए डैश रहे, इसका जो ए डैश रहे, इसका ए डैश निकालेंगे तो क्या आएगा, ए डैश निकालेंगे तो यही तो आएगा वन जीरो और जीरो वन ही आएगा इसका ए डैश बराबर किसके रहे, आई के। अब यहाँ पर आई का मतलब क्या होता है, I equal to आपको एक बार बता दें, हमेशा के लिए ध्यान में रख लीजिए, I equal to होता है आपका, हमेशा के लिए ध्यान रखिएगा, इसका यूज पड़ेगा। I equal to होता है आपका one zero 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 one zero फिर जीरो जीरो वन, ये आपका होता है आई का मान। इसका हमेशा विकर्ण जो रहता है सेम रहता है, या हो सकता है आपका वन जीरो जीरो वन, मतलब ये जब भी रहेगा आपका वर्ग आव्यूह के रूप का रहेगा। तो आपको लांबिक आव्यूह समझ में आया होगा। ऐसा वर्ग आव्यूह, मान लीजिए ए कोई वर्ग आव्यूह आप लोग लिख सकते हैं, ऐसा यदि ए एक वर्ग आव्यूह है, ए एक वर्ग आव्यूह है तो A into A dash equal to A dash into A equal to I आना चाहिए, तभी आपका यह क्या होगा, ऑर्थोगोनल Matrix होगा। तो आशा करता हूँ आपको यह समझ में आ चुका होगा। आगे का जो टाइप है वो है आपका कॉम्प्लेक्स Matrix, जिसे बोल सकते हैं आप लोग सम्मिश्र आव्यूह। तो इसको समझते हैं कॉम्प्लेक्स Matrix क्या होता है। तो सम्मिश्र संख्या आपने पढ़ा होगा, समित संख्या आपने पढ़ा होगा, तो इसमें जैसे आव्यूह के जो कुछ अवयव रहते हैं वो आयोटा के फॉर्म में रहते हैं। आयोटा मतलब समित संख्या के फॉर्म में। आयोटा वहाँ पर आई आप लोग पढ़े होंगे समित संख्या में, आई जो है बहुत ही महत्वपूर्ण रोल निभाता है उसमें समित संख्या में। तो उसका कुछ जो अवयव रहेंगे, मान लीजिए आव्यूह आपका दिया रहता है, तो जैसे आप लोग बोल सकते हैं टू प्लस आई, फिर यहाँ वन हो जाएगा, ठीक। उसके बाद लिख सकते हैं थ्री प्लस आई और यहाँ लिख सकते हैं वन प्लस टू आई। तो ऐसा आव्यूह जिसका, जिसके अवयव रहें किसके, समित संख्या के रूप में रहें, तो आपका क्या होता है, सम्मिश्र आव्यूह होता है। तो इसका एग्जाम्पल देख लीजिए आपके सामने है, आप लोग इसे नोट डाउन कर सकते हैं जो आई के फॉर्म में रहे। आगे अगर बात करें तो है कॉन्जुगेट Matrix, जिसे बोल सकते हैं आप लोग संयुग्मी आव्यूह। तो संयुग्मी आव्यूह क्या होता है इसको हम लोग समझते हैं। तो देखिए संयुग्मी आव्यूह क्या होता है, तो संयुग्मी आव्यूह को समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा सम्मिश्र आव्यूह। तो सम्मिश्र आव्यूह हमने बता दिया, जिसमें आपके समिश्र संख, उसके अवयव कुछ समित संख्या के रूप में रहते हैं, ठीक ना। तो संयुग्मी आव्यूह क्या होता है, एक बार इसका आप लोग पहले डिफिनेशन सुन लीजिए कि किसी सम्मिश्र आव्यूह के अवयवों को उसके संगत संयुग्मी अवयवों से बदलने से प्राप्त आव्यूह संयुग्मी आव्यूह कहलाता है। तो संयुग्मी आव्यूह रहना चाहिए। तो एग्जाम्पल के लिए हम लोग मान लेते हैं ए इज इक्वल टू आपका हो जाएगा वन माइनस टू आई, उसके बाद थ्री प्लस फोर आई, ठीक। उसके बाद आप लोग लिख सकते हैं फोर माइनस आई, उसके बाद आप लोग लिख सकते हैं टू प्लस थ्री आई। तो इसका आपको संयुग्मी आव्यूह निकालना है। तो संयुग्मी आव्यूह को हम ए के पावर बार से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसको निकालेंगे संयुग्मी परिवर्त आव्यूह, तो अब क्या होगा, संयुग्मी से आप लोग गुणा करते हैं ना, तो माइनस वाला प्लस हो जाता है और प्लस वाला माइनस हो जाता है। तो इसका जब संयुग्मी निकालेंगे तो आपका माइनस वाला प्लस हो जाएगा, यानी वन प्लस टू आई हो जाएगा, और यह थ्री माइनस फोर आई हो जाएगा, और ये फोर प्लस आई हो जाएगा, और ये टू माइनस थ्री आई हो जाएगा। यही आपका संयुग्मी आव्यूह कहलाता है। तो एक बार डेफिनेशन फिर से सुनिएगा। यदि किसी सम्मिश्र आव्यूह के अवयवों को उसके संगत संयुग्मी अवयवों से बदलने से जो प्राप्त आव्यूह होता है वो संयुग्मी आव्यूह कहलाता है। तो देखिए यह आपका सम्मिश्र आव्यूह है, इसके संयुग्मी में हम परिवर्तित कर रहे हैं, परिवर्तन कर रहे हैं इसके संयुग्मी से, तो प्लस वाला माइनस हो जाता है और माइनस वाला प्लस हो जाता है, तो ये संयुग्मी आव्यूह कहलाता है। जैसे आपने पढ़ा होगा, मान लीजिए वन माइनस आई है अपॉन वन प्लस आई है, तो इसके कॉन्जुगेट से मल्टीपल करते हैं तो आप लोग लिखते हैं वन माइनस आई और यहाँ वन माइनस आई, तो वही सेम कंडीशन यहाँ पर भी हुआ है। तो आशा करता हूँ आपको ये भी समझ में आया होगा।
आगे चलते हैं कंजुगेट ट्रांसपोज Matrix, संयुग्मी परिवर्त आव्यूह। तो संयुग्मी परिवर्त आव्यूह क्या होता है इसको समझा देते हैं आपको। संयुग्मी परिवर्त आव्यूह, तो आपने परिवर्त आव्यूह भी पढ़ा है और संयुग्मी आव्यूह भी पढ़ा है, तो इन दोनों को जोड़कर संयुग्मी परिवर्त आव्यूह बना है। तो मान लीजिए कोई सम्मिश्र आव्यूह रहे, पहले डेफिनेशन सुनिए कि कोई सम्मिश्र आव्यूह रहे उसके संयुग्मी आव्यूह के परिवर्त आव्यूह को, जैसे मान लीजिए कोई सम्मिश्र आव्यूह रहे, डेफिनेशन सुनिएगा, यदि कोई सम्मिश्र आव्यूह रहे उसके संयुग्मी आव्यूह के परिवर्त आव्यूह को हम लोग संयुग्मी परिवर्त आव्यूह कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर बात करें, यदि ए बराबर मान लीजिए सम्मिश्र आव्यूह तो ए बराबर आपने मान लिया वन माइनस टू आई, ठीक, उसके बाद आप लिख सकते हैं three plus four I, three plus four I हो गया, उसके बाद फोर माइनस आई, उसके बाद टू प्लस थ्री आई, ये हो गया। अब इसका हम लोग एक बार संयुग्मी आव्यूह निकालेंगे, तो इसका संयुग्मी आव्यूह यानी ए के पावर बार, तो ए के पावर बार निकालेंगे तो हो जाएगा one plus two I, three minus four I और यहाँ पर फोर प्लस आई और टू माइनस थ्री आई, इसका क्या हो गया संयुग्मी आव्यूह। तो इसका संयुग्मी परिवर्त आव्यूह निकालना है, जिसे आप लोग लिख सकते हैं ए के पावर टी या ए के पावर स्मॉल टी या ए के पावर डैश, आपको हमने बताया था सब कुछ। तो बराबर क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा वन प्लस टू आई, उसके बाद नीचे आपका हो जाएगा थ्री माइनस फोर आई, उसके बाद यहाँ हो जाएगा फोर प्लस आई और नीचे हो जाएगा टू माइनस थ्री आई। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो आप लोग इसका डेफिनेशन एक बार सुन लीजिए फिर से। यदि कोई सम्मिश्र आव्यूह रहे उसके संयुग्मी के परिवर्त आव्यूह को हम एक संयुग्मी परिवर्त आव्यूह कहते हैं। जैसे ये देखिए संयुग्मी मतलब ये सम्मिश्र है, इसका ये संयुग्मी है और इसका जो है ये परिवर्त रूप है। तो आशा करता हूँ आपको ये भी समझ में आया होगा। देखिए आगे जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, हर्मिटियन आव्यूह। क्या है? हर्मिटियन आव्यूह। यहाँ पर गलती से हरक लिखा गया, लेकिन यह है हर्मिटियन आव्यूह। ये डिफिनेशन कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसको समझ लेते हैं हर्मिटियन आव्यूह को। तो देखिए संयुग्मी आव्यूह जो है वो किसे कहते हैं, तो डेफिनेशन सुनिएगा। संयुग्मी आव्यूह नहीं, सॉरी, हर्मिटियन आव्यूह। तो हर्मिटियन आव्यूह हम लोग किसे कहते हैं, इसका डेफिनेशन आप लोग सुनिएगा। तो हर्मिटियन आव्यूह जैसे यदि कोई सम्मिश्र आव्यूह अपने संयुग्मी परिवर्त आव्यूह के बराबर हो, यदि कोई सम्मिश्र आव्यूह, मान लीजिए वो सम्मिश्र आव्यूह ए है, वह किसके बराबर हो, अपने संयुग्मी परिवर्त आव्यूह के बराबर हो, यानी उसका जो संयुग्मी रहेगा वो ए बार हो जाएगा और इसका परिवर्त यानी ए के पावर टी के बराबर रहे, इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग हर्मिटियन आव्यूह। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन देगा, कहेगा प्रूव कीजिए ये जो है हर्मिटियन आव्यूह है, तो ए बराबर तो दिया ही रहेगा, जितना मान लीजिए ए बराबर कुछ भी दिया रहे वन जीरो जीरो वन दिया रहे और प्रूव करना रहे तो इसका पहले आप लोग परिवर्त निकालेंगे, मतलब संयुग्मी निकालेंगे, फिर इस संयुग्मी जो आएगा इसका आप लोग परिवर्त निकालेंगे। तो ये जो आएगा यह जो है सबसे पहले ए के बराबर रहना चाहिए। हम आपको जब पढ़ाएंगे तो बताएंगे, आप लोग बस समझ लीजिए। एक बार फिर से समझाते हैं। मान लीजिए कोई सम्मिश्र आव्यूह ए है, यह जो है किसके बराबर रहना चाहिए, संयुग्मी के परिवर्त के बराबर रहना चाहिए, तो यही आपका हर्मिटियन आव्यूह कहलाता है। मान लीजिए ए बराबर कुछ दिया हुआ है तो इसका हम संयुग्मी आव्यूह निकालेंगे, उसके बाद उसका जब परिवर्त करेंगे तो इतना आएगा, तो यही जो है यही आपका ए के बराबर आना चाहिए, यानी जो क्वेश्चन दिया है सॉल्व करने पर इसके बराबर आ जाए तो वही आपका हर्मिटियन आव्यूह कहलाएगा। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं skew Hermitian matrix, skew Hermitian matrix. तो देखिए विषम हर्मिटियन आव्यूह क्या होता है। विषम और हर्मिटियन आव्यूह को समझने के लिए ना तो आपको ध्यान देना इसमें वो संयुग्मी का ना कुछ, लेकिन ध्यान देना है, बताते हैं क्या ध्यान देना है। जैसे इसका डेफिनेशन, यदि ए एक मान लीजिए यदि ए कोई वर्ग आव्यूह है, ए बराबर मान लीजिए कोई वर्ग आव्यूह दिया हुआ है, ठीक, तो ए को उसका विषम हर्मिटियन आव्यूह कहते हैं। कब कहते हैं? उसे तब कहते हैं जब इसका ए के पावर टी बराबर आता है माइनस ए के, किसके बराबर, ए के पावर टी बराबर आता है माइनस ए के, यानी ए बराबर कोई भी आपको दिया रहे वो आना चाहिए माइनस ए के बराबर। इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो आपको हर्मिटियन विषम हर्मिटियन आव्यूह कब समझ में आएगा, जब इसका परिवर्त आव्यूह माइनस ए के बराबर आए, यानी ए बराबर कुछ दिया रहे, ध्यान दीजिएगा हम ऐसे समझाते हैं। ए बराबर मान लीजिए आपका दिया है वन जीरो जीरो वन, ठीक, अब इसका हम परिवर्त निकालेंगे, क्या निकालेंगे, परिवर्त। तो परिवर्त एक, एक के पावर टी निकालेंगे तो आपका आएगा वही तो आएगा वन जीरो जीरो वन ही आएगा। और इसका जो है माइनस ए निकालने, माइनस ए निकालने तो आएगा क्या, minus one zero zero minus one, यही तो आएगा। तो कह रहा है ए के बराबर रहना चाहिए, ए के बराबर किसके, ए के पावर टी के या बराबर रहना चाहिए। तो इसको एक बार फिर से समझते हैं एक एग्जाम्पल लेकर। जैसे कि देखिए आपके एग्जाम्पल में दिया गया है यहाँ पर ए बराबर आपका दिया गया है zero minus three plus four I, उसके बाद दिया गया है थ्री प्लस फोर आई, उसके बाद यहाँ पर जीरो है, ठीक। और आपको प्रूव क्या करना है इसमें, प्रूव आपको ये करना था इसका जो ए के पावर टी आता है, क्या आता है, ए के पावर जो बार के पावर टी आता है वह माइनस ए के बराबर आना चाहिए। सॉरी हमने पीछे थोड़ा गलती से बता दिया था, लेकिन मेन यही होता है, ठीक। तो आपका मान लीजिए एग्जाम्पल दिया हुआ है zero minus three plus four i, उसके बाद थ्री प्लस फोर आई और जीरो। तो सबसे पहले इसका हम संयुग्मी निकालेंगे। तो संयुग्मी निकालने के लिए ए के पावर बार किया जाएगा, बराबर किया जाएगा यहाँ जीरो, और आपको हमने बताया था जिसमें आई रहता है उसी का केवल चिन्ह चेंज होता है। तो जीरो हो गया और यह माइनस थ्री हो जाएगा और यह माइनस फोर आई हो जाएगा। उसी प्रकार नीचे करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री माइनस फोर आई हो जाएगा और ये आपका जीरो हो जाएगा। इतना कर लेंगे। अब इसका हम परिवर्त निकालेंगे। तो परिवर्त निकालने के लिए आपको ए के पावर बार उसके बाद टी लग जाएगा, बराबर क्या आएगा, बराबर आपका आएगा यहाँ से जीरो आ जाएगा, ठीक। उसके बाद नीचे आ जाएगा minus three minus four i आएगा, फिर यहाँ पर ऊपर आएगा थ्री माइनस फोर आई और यहाँ पर आ जाएगा जीरो। तो इसका ये हो जाएगा। अब इसका हमें माइनस निकालना है, क्या निकालना है, माइनस। तो माइनस के लिए आपको बताते हैं क्या करना पड़ेगा। यहाँ पर हम आपको बता देते हैं माइनस वाला कैसे निकालते हैं हम लोग। इतना सब कुछ हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर करना पड़ेगा, ये देखिए ए के पावर बार के पावर टी भी निकल गया। अब आपको यहाँ पर माइनस वन अगर आप लोग कॉमन लेते हैं, माइनस वन अगर कॉमन लेते हैं तो आएगा जीरो और यहाँ आ जाएगा क्या आ जाएगा माइनस थ्री, यहाँ से देख रहे हैं माइनस थ्री हो जाएगा और यहाँ पर यहाँ से माइनस थ्री हो जाएगा और यह माइनस पहले से है तो ये प्लस फोर आई हो जाएगा, ठीक। नीचे करेंगे ये दोनों माइनस है तो ये प्लस में आ जाएगा, थ्री प्लस फोर आई हो जाएगा और ये तो जीरो रहेगा ही। तो देखिए यही जो वैल्यू आई है, इसकी जो वैल्यू आई है वो किसके बराबर है, माइनस वन है और ये तो ए के बराबर है। तो माइनस वन में जब ए का मल्टीपल करेंगे तो माइनस ए ही तो आएगा, तो यहाँ पर माइनस ए आ जाएगा। तो वही इसमें कहता है कि जो आपका ए के पावर इसका संयुग्मी इसका परिवर्त जो रहता है माइनस ए के बराबर रहता है। देखिए जब एग्जाम्पल आएंगे तो थोड़ा आपको बेहतर तरीके से बताया जाएगा, बस आप लोग इतना ध्यान दीजिए। तो एक बार डेफिनेशन फिर से सुनिएगा। यदि ए कोई वर्ग आव्यूह रहे तो ए को विषम हर्मिटियन आव्यूह तब कहेंगे जब आपका ए के पावर बार के पावर परिवर्त, ए के पावर बार के पावर जो परिवर्त रहेगा वो माइनस ए के बराबर रहे। तो आशा करता हूँ आपको ये भी समझ में आया होगा। थोड़ा और आगे चलते हैं। बाईस जो है आपका यूनिटरी Matrix यानी ऐकिक आव्यूह। ऐकिक आव्यूह क्या होता है इसको समझते हैं।
तो देखिए ऐकिक आव्यूह तब होता है जब ए इंटू ए के power theta is equal to A के power theta into A is equal to I रहे। तो आप लोग सीधे जब भी ऐकिक आव्यूह पूछे तो आप लोग ये लिख देंगे तो आपका डिफिनेशन सही हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको ए, ए के पावर थीटा समझना होगा। तो जो ए के पावर आपका थीटा होता है उसके बराबर क्या होता है, उसके बराबर होता है संयुग्मी परिवर्त आव्यूह। यानी संयुग्मी परिवर्त आव्यूह की मत बात करें तो होता क्या है, ए के पावर बार के पावर टी। ठीक, तो इसका जो हम शॉर्ट में लिखते हैं तो ए के पावर थीटा का मीन्स मतलब जो होता है वो आपका यही होता है ए के पावर बार के पावर टी, मतलब ए बार के पावर टी होता है संयुग्मी परिवर्त आव्यूह। तो आपको समझ में आ गया होगा ऐकिक आव्यूह क्या होता है। ए का मान दिया रहेगा, उसका संयुग्मी परिवर्त आव्यूह निकालेंगे, इन दोनों का मल्टीपल इन दोनों के बराबर रहना चाहिए और वो मल्टीपल आई के बराबर आना चाहिए। यही आपका ऐकिक आव्यूह होता है। जब भी आपके एग्जाम में पूछे आप लोग लिख दीजिएगा ए इंटू ए के power theta is equal to A के power theta into A is equal to I. तो आपको ये समझ में आ गया होगा, बहुत ही सिंपल था। अब यहाँ पर बात करते हैं अव्युत्क्रमणीय आव्यूह की, सिंगुलर Matrix. तो ये क्या होता है, तो अव्युत्क्रमणीय आव्यूह जैसे कोई वर्ग आव्यूह रहे उसका सारणिक का मान शून्य रहे। जैसे ए बराबर आपका कोई वर्ग आव्यूह दिया है जैसे वन टू थ्री सिक्स, इसका जो सारणिक, तो सारणिक का मान मतलब मॉड ऑफ ए आप लोग लिख सकते हैं, इसका वैल्यू जीरो आना चाहिए। तो इसका जब हम लोग निकालेंगे तो क्या होगा, छः कम छः माइनस छः बराबर जीरो, यानी ये जो है आपका अव्युत्क्रमणीय आव्यूह है। तो आप लोग डिफिनेशन लिख देंगे, यदि किसी वर्ग आव्यूह के सारणिक का मान शून्य हो तो उसे अव्युत्क्रमणीय आव्यूह कहेंगे। तो ये समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं आगे नॉन सिंगुलर Matrix, जिसे बोलते हैं व्युत्क्रमणीय आव्यूह। तो व्युत्क्रमणीय आव्यूह क्या होता है, यदि किसी वर्ग आव्यूह के सारणिक का मान शून्य न हो तो उसे व्युत्क्रमणीय आव्यूह कहते हैं। यानी इसमें भी वही है, मॉड ऑफ ए का मान शून्य के बराबर नहीं आना चाहिए, तो ये आपका व्युत्क्रमणीय आव्यूह हो जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर आगे बात करें सहखंड आव्यूह, तो सहखंड आव्यूह और सहखंडज आव्यूह का बहुत ही यूज है, क्योंकि एक आपको निकालना पड़ता है व्युत्क्रम आव्यूह, उसमें इनका यूज पड़ता है। तो देखते हैं सबसे पहले सहखंड आव्यूह क्या होता है। तो देखिए सहखंड आव्यूह का डिफिनेशन सुनिए। सहखंड आव्यूह जैसे यदि किसी आव्यूह के अवयवों को उनके संगत सारणिक यानी मॉड ऑफ ए के अवयवों के संगत सहखंडों से प्रतिस्थापित करके बने आव्यूह को सहखंड आव्यूह कहते हैं। इसे ए के पावर सी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो सबसे पहले मान लीजिए ए बराबर आपका एग्जाम्पल के तौर पर फाइव सिक्स सेवन एट दिया हुआ है, तो इसका जो मॉड ऑफ ए आएगा वो आ जाएगा फाइव सिक्स सेवन एट, आपका ये हो जाएगा। सबसे पहले अब इसका हमें सहखंड निकालना है, फाइव सिक्स सेवन एट का सहखंड निकालना है। तो ये सब आपको बताएंगे हम जब एग्जाम्पल मतलब सॉल्व कराएंगे। तो यहाँ पर आप लोग बस डेफिनेशन ध्यान दीजिए। यदि किसी अब आव्यूह के, जैसे यदि किसी आव्यूह के अवयवों को उनके संगत सारणिक के अवयवों के संगत सहखंडों से प्रतिस्थापित करके जो आव्यूह बनाते हैं उसे हम लोग सहखंड आव्यूह कहते हैं। आप लोगों को ये बहुत ही अच्छे तरीके से बताएंगे, यहाँ पर थोड़ा टाइम ज़्यादा लग सकता है लेकिन आपको बताया जाएगा। आगे बात करते हैं एडजॉइंट Matrix, इसका भी यूज पड़ेगा जिसे आप लोग सहखंडज आव्यूह बोलते हैं। तो इसका भी डेफिनेशन सुन लीजिए। यदि किसी आव्यूह के सहखंड अवयव के परिवर्त आव्यूह को सहखंडज आव्यूह कहते हैं। जैसे एक बार फिर से सुनिएगा, किसी आव्यूह के सहखंड आव्यूह यानी सहखंड आव्यूह जिसे ए के पावर सी बोलते हैं, जो कि आपका ऊपर था, इसके परिवर्त आव्यूह को सहखंडज आव्यूह कहा जाता है। जैसे मान लीजिए जो आपका ए के पावर सी आया था वह मान लीजिए आपका आया था वन टू थ्री फोर, तो इसका परिवर्त आव्यूह यानी ए के पावर सी, इसका परिवर्त जो होता है इसके पावर में टी हो जाता है, इसका जो आ जाएगा क्या आ जाएगा वन टू और थ्री फोर। तो इसी को हम लोग क्या कहेंगे, सहखंडज आव्यूह, यानी ए के पावर सी का हम लोग परिवर्त निकाल देंगे, इसमें ए के पावर सी का परिवर्त निकालेंगे, ये आपका सहखंडज आव्यूह कहा जाएगा। आगे बात करते हैं व्युत्क्रम आव्यूह। तो कहीं पर भी व्युत्क्रम आव्यूह पूछे तो आप लोग सीधे लिख दीजिएगा A inverse is equal to एक बटे mod of A into adjoint A, adjoint A आप लोग इसको लिख दीजिएगा। अब एडजॉइंट ए क्या होता है, एडजॉइंट आपका ए क्या होता है इसको हम अभी बताते हैं। जो सहखंडज आव्यूह मतलब एडजॉइंट ए की हमने बात की थी, एडजॉइंट ए की, वही आपका सहखंडज आव्यूह होता है जो कि बराबर होता है ए के पावर सी के पावर टी के, ठीक ना। ए एडजॉइंट ए होता है, इसका प्रयोग आपका होगा व्युत्क्रम आव्यूह में। तो व्युत्क्रम आव्यूह बराबर होगा ए के पावर इनवर्स इक्वल टू एक बटे mod of A into adjoint A. तो एडजॉइंट ए का मतलब हो गया सहखंडज आव्यूह, जिसे आप लोग लिख सकते हैं adjoint A is equal to A के पावर सी के पावर में टी, यानी जो सहखंड आव्यूह होता है उसका परिवर्त आव्यूह सहखंडज आव्यूह, सहखंडज आव्यूह को एडजॉइंट ए कहते हैं और इसका प्रयोग होता है व्युत्क्रम आव्यूह में। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, और जो आव्यूह एवं सारणिक में अंतर है वो हम अगले वीडियो में कवर करने का प्रयास करेंगे। और हाँ, अगर कोई भी आव्यूह आपको समझ में ना आया हो तो कमेंट कीजिएगा, हम आपको बताने का प्रयास जरूर करेंगे। लेकिन आपको सब कुछ समझ में आएगा जब हम कोई एग्जाम्पल या क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे तो। तो आप लोग हमारे साथ लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। अगर आप लोग हमारा सहयोग करेंगे तो हम भी आपकी पूरी हेल्प ज़रूर करेंगे।